स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और बहुत ही मजेदार सीरीज में। ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट और पावरफुल साबित होने वाला है। क्यों? क्योंकि आप सभी क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व वाले विद्यार्थियों के लिए ये वीडियो है। जी हाँ, तो जैसे कि आप सभी क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व वाले विद्यार्थी बहुत दिनों से मतलब कमेंट करके बार बार इस बात को कह रहे थे कि sir grammar basic to advance पढ़ाइए, मतलब ग्रामर बेसिक से शुरू कीजिए और एडवांस तक पढ़ा दीजिए। तो फाइनली आप सभी के बीच एक क्वेश्चन पोस्ट किया गया था कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। पूछा यह गया था कि बताइए क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व वाले विद्यार्थी बिहार बोर्ड से जो क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व की तैयारी कर रहे हैं, चाहे सीबीएसई बोर्ड से कर रहे हैं, चाहे यूपी बोर्ड से कर रहे हैं, चाहे किसी भी बोर्ड से तैयारी कर रहे हैं, सबके लिए इंग्लिश जरूरी है और सबके लिए ग्रामर जरूरी है। तो सभी विद्यार्थियों से एक क्वेश्चन पूछा गया था कि बताइए कि आपको अगर Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म से ग्रामर बिल्कुल जीरो टू एडवांस मतलब पढ़ाया जाए तो क्या आप पढ़ने के लिए तैयार हैं? तो सभी ने कमेंट करके बताया था और इस बात को प्रूफ किया था कि yes sir we all are ready, हम सभी के सभी तैयार हैं। तो मैं फाइनली आप सभी के बीच पूरे ग्रामर को अच्छे ढंग से पढ़ाने के लिए आप सभी के बीच आ गया हूं। तो आपको घबराना नहीं है, बस वीडियो को अभी से कर देना है लाइक और चैनल पर नए हैं तो कर देना है सब्सक्राइब और वीडियो अंत तक देखना है बिना स्किप किए। ग्रामर बिल्कुल आपके दिमाग में मैं फिट कर देने वाला हूं, क्योंकि ग्रामर को हम बेसिक टू एडवांस एक ही व्यू से पढ़ा रहे हैं कि आपके क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व वाले जितने भी विद्यार्थी हैं, चाहे किसी भी बोर्ड से बिलोंग करने वाले हों, मतलब वो अगर एग्जाम देने के लिए जा रहे हों तो उनके लिए ग्रामर बिल्कुल आसान हो जाए और इस ग्रामर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो बहुत आसानी से आप आंसर करके आ जाएंगे। एक तरफ मैं ग्रामर पढ़ाऊंगा, ग्रामर के टॉपिक पढ़ाऊंगा और दूसरे तरफ क्वेश्चन भी बताऊंगा कि इससे रिगार्डिंग कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपकी एग्जाम में। मतलब बिल्कुल हम आसान कर देंगे, क्योंकि देखिए होता क्या ना कि क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व वाले विद्यार्थी मतलब लिटरेचर पढ़ के जाते हैं और लिटरेचर के सारे क्वेश्चन आंसर याद नहीं हो पाते हैं, जिसके कारण वो क्या होता है ना कि आंसर लिखने में असमर्थ हो जाते हैं। तो कुल मिला जुला करके मैंने ये सोचा कि आप लोग का भी कमेंट बहुत ज़्यादा, मतलब आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि सर ग्रामर पढ़ा दीजिए, ग्रामर पढ़ा दीजिए। तो फाइनली मैंने यही सोचा और एक अच्छे सोच पर पहुँच करके मैंने ये डिसीजन लिया कि सच में अगर ग्रामर में पढ़ा दूँ तो फिफ्टी परसेंट आपका मार्क्स का टेंशन ही खत्म हो जाएगा। मतलब पूरा का पूरा फिफ्टी परसेंट साझेदारी करता है आपके इंग्लिश, मतलब हंड्रेड मार्क्स का जो होता है। तो, तो चलिए बिना देर के और बिना बकवास किए हम लोग इस सेशन की शुरुआत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Parts of Speech, यानी जो हम स्पीच बोलते हैं ना, जो हम लोग भाषण बोलते हैं या जो भी कुछ लिखते हैं। मान के चलिए मैं स्पीच छोड़ देता हूँ, लिटरेचर के माध्यम से एग्जांपल दे रहा हूँ। सपोज मान के चलिए लिटरेचर लिखते हैं या इंग्लिश बोलने के क्रम में मैं जो कुछ बोल रहा हूँ, बोलने के क्रम में बहुत सारे वाक्यों को मिला करके आप सभी के बीच में बोल रहा हूँ। तो कुल मिला जुला करके जो भी वाक्य बोले जाते हैं, जो भी लिटरेचर लिखे जाते हैं या जो भी स्पीच बोले जाते हैं, कुल मिला जुला करके बहुत सारे शब्दों को मिला करके वाक्य बनाते हैं। यानी कि जैसे कि आप एक बेसिक बातें जानते हैं और ये बच्चों वाली कंसेप्ट है कि लेटर मिलकर के वर्ड का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? लेटर, जो अक्षर होते हैं ना, वो मिलकर के वर्ड का निर्माण करते हैं, और ये वर्ड मिलकर के सेंटेंस का निर्माण करते हैं, और ये सेंटेंस मिलकर के एक स्टोरी या स्पीच का निर्माण करते हैं। तो कुल मिला जुला करके हम लोग इसी स्टोरी और स्पीच में जो वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है वो वर्ड कितने टाइप के होते हैं उसी के बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो कुल मिला जुला करके आज के इस वीडियो में हम लोग Parts of Speech को पढ़ेंगे बड़े ही इत्मीनान से, और हो सकता है कि ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी यूज़फुल साबित होगा, और बिल्कुल होगा, इसलिए होगा क्योंकि आप सभी के कमेंट पर ये वीडियो मैं लेकर के आया हूँ, और जाहिर सी बात है कि आप सभी के कमेंट पर ये वीडियो लेकर के आया हूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको सपोर्ट करना है, खूब बढ़िया से जो है ना वीडियो को लाइक करके दोस्तों में खूब शेयर करना है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमको मोटिवेशन मिल सके, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो भी ग्रामर का लेकर आ सके। और हाँ, एक चीज़ मैं बता दूँ, टेंथ वाले के लिए तो ग्रामर मतलब ये बिल्कुल बढ़िया से चलेगा, ट्वेल्व वाले के लिए भी, मतलब कुल मिला जुला करके टेंथ एंड ट्वेल्थ सबको मतलब इंक्लूड करके मैं लेकर के चल रहा हूँ। सबके बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन को जो ग्रामर में पूछा जाता है वो सबको ध्यान में रखते हुए, ठीक है ना, मैं ग्रामर पढ़ा रहा हूँ और बेसिक टू एडवांस ये पूरा चलेगा। इस, इसका एक प्लेलिस्ट भी हम बना देंगे, जिस प्लेलिस्ट का नाम रहेगा English Grammar for beginners, ठीक है ना, English Grammar for beginners के नाम से जिस तरीके से मुस्कान मैम के माध्यम से उर्दू ग्रामर फॉर बिगिनर चल रहा था, उसी तरीके से मान करके चलिए कि English Grammar for beginners के नाम से चलेगा और जीरो टू एडवांस यानी बेसिक टू एडवांस पढ़ाएंगे, और सारे के सारे ग्रामर के हर टॉपिक को धीरे धीरे हम क्लियर कर देंगे प्रत्येक वीडियो के माध्यम से। और ट्वेल्थ क्लास वाले विद्यार्थी को मैं एक सूचना दे दूं कि आप सभी का जो मैं ट्वेल्थ क्लास इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ ना, उसका आप रेगुलर पढ़ते रहिए, और उसके बाद से मैं ये जो ग्रामर पढ़ा रहा हूँ ये भी पढ़ते रहिए। तो देखिए यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, देखिए Parts of Speech, देखिए स्पीच जो होता है ना, भाषण, इस भाषण में कई शब्द और कितने किस्म के शब्द को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि उस शब्द को हम लोग अलग-अलग नज़रिए से देखते हैं, उस अलग-अलग नज़रिए को देखते हैं ना, तो उस अलग-अलग नज़रिए को देखने का नाम हम लोग कर दिए हैं। जैसे कि सपोज मान करके चलिए, जो इंसान अच्छा है तो उसको हम लोग अच्छा नज़रिए से देखते हैं, जो इंसान बुरा है उसको हम लोग बुरे नज़रिए से, यानी बुरा नज़र से देखने के बाद, मतलब नज़र हमारा बुरा नहीं, मतलब मान के चलिए हम जो मान के चलिए कोई इंसान का कि ये इंसान बड़ी बुरा है, तो हम लोग उसको बुरे इंसान की तरह ही देखते हैं, तो हमारी नज़रिए कई तरीके से बदल जाती है। तो कुल मिला जुला करके मान करके चलिए कि हम लोग बहुत सारे वस्तु को देखते हैं, बहुत सारे चीज़ों को देखते हैं, लेकिन हम लोग किसी वस्तु को अच्छा और किसी को बुरा कह देते हैं, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला करके हम लोग जो वाक्य बोलते हैं ना, उस वाक्य में कई वर्ड शामिल होते हैं और उस वर्ड के कई अलग-अलग कैटेगरी होते हैं। जैसे कि दे आर, और देखिए जो Parts of Speech है ना, इसको कुल आठ हिस्सों में बांटा गया है। कितने? आठ हिस्सों में बांटा गया है, और प्रत्येक आठ के अपना अपना कुछ हिस्सा होते हैं। मैं सब कुछ पढ़ाऊंगा और लाइन बाय लाइन से पढ़ाऊंगा, और जैसे ही पढ़ाऊंगा लास्ट में आपको क्वेश्चन भी बताऊंगा कि किस तरीके से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। सुनिएगा ध्यान से। जैसे कि एक नंबर में है नाउन, और नाउन को हिंदी में कहते हैं संज्ञा। आप पढ़े होंगे कि ये noun is the name of person, place, things, feeling और idea that is called noun. ये सब याद करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट नाउन का मतलब समझ जाइए कि हम लोग अपनी भाषा में कहते हैं नेम। अगर मैं पूछूं कि व्हाट इज योर नेम, और उसके जगह पर मैं पूछ दूं कि व्हाट इज योर नाउन, तो भी सही है। मतलब नाउन का मतलब ही होता है नाम। नाउन का मतलब क्या होता है? नाम, ठीक है ना, जिसको कहते हैं संज्ञा हिंदी में, ठीक है ना, संज्ञा। समझिएगा इस बात को बहुत ही गहराई से, और बहुत ही डीपली मैं पढ़ा रहा हूँ और पूरा आसान करके पढ़ा रहा हूँ, मतलब ग्रामर तो यूँ आसान आपको लगेगा ही लगेगा। सुनिएगा, Parts of Speech 8 भेद के होते हैं और पहले भेद की मैं बात कर रहा हूँ जिसे कहते हैं नाउन, और इस नाउन को हिंदी में कहते हैं संज्ञा, और इस नाउन को साइनोनिज्म वर्ड नेम के भी नाम से जानते हैं। तो कुल मिला जुला करके हर चीज़ें जिसका नामकरण हम करते हैं, माने किसी भी वस्तु के नाम को नाउन कहते हैं। सपोज मान के चलिए आप पटना जा रहे हैं तो पटना भी नाउन हो गया, ठीक है ना। तो ये किसी भी वस्तु या स्थान या किसी भी फीलिंग और आइडिया के नाम को क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। अब बात करते हैं कि ठीक है तो सर प्रोनाउन किसे कहते हैं, पहले एकदम बारीकी से समझिए। देखिए मान के चलिए कि ये रोहन है, ठीक है ना, चाहे मोहन है, ठीक है, चाहे मान के चलिए कि रीता है, चाहे शीला है, ठीक है ना, नो प्रॉब्लम, कोई भी हो यार, ठीक है ना। मान के चलिए ये एक व्यक्ति है जिस व्यक्ति का नाम क्या है, रोहन। तो रोहन क्या हो गया, माने किसी व्यक्ति का नाम हो गया ना, नाम। अच्छा मान के चलिए कि आपने सैमसंग का टीवी घर पर लाया, तो उस टीवी का नाम क्या है, सैमसंग, ठीक है ना। तो सैमसंग क्या है, नाउन है, ठीक है ना। मान के चलिए आपने नोकिया का मोबाइल लाया, या मान के चलिए कि रेडमी का मोबाइल लेकर के आया, या फिर मान के चलिए कि आप ओप्पो का मोबाइल लेकर के, या फिर कुछ भी किसी भी कंपनी का मोबाइल लेकर के, उस कंपनी के नाम को, ठीक है ना, हम लोग क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं, ठीक है ना। मोबाइल, ठीक है ना, मोबाइल, मोबाइल भी अपने आप में नाउन है, क्योंकि ये मोबाइल मतलब मान के चलिए कि बात करने की एक मशीन है, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, मोबाइल, ठीक है ना। तो मोबाइल भी अपने आप में नाउन है। तो मान के चलिए दुनिया की कोई भी वस्तु और कोई भी फीलिंग और आइडिया के नाम को नाउन कहते हैं, ये बात दिमाग में फिट कर लेना। लेकिन इसके जगह पर, इस रोहन के जगह पर या मोहन के जगह पर या रीता के जगह पर या शीला के जगह पर अगर हम कोई ऐसा सब्जेक्ट यूज करें जो रोहन को इंडिकेट कर सके, जैसे मान के चलिए कि हमको कहना है कि मैंने मान के चलिए कि लोगों के बीच रोहन नाम का लड़का है, ठीक है ना, और वो रोहन नाम का लड़का आपके भाई को मार दिया, ठीक है, या पीट दिया, या मान के चलिए कि कुछ भी कर दिया, या कोई डिस्टर्बेंस पैदा कर दिया। तो रोहन नाम का लड़का अगर आपके भाई को मारा है ना, तो आप नहीं जानते कि वो रोहन नाम है, ठीक है ना, आप नहीं जानते हैं, ठीक है ना। तो सपोज मान के चलिए कि आपने देखा कि मेरे भाई को वो मारा, लेकिन आप उसका नाम नहीं जानते, तो कहेंगे कहा वो जो लड़का है ना वो मेरे भाई को मारा। तो रोहन के जगह पर ही जो आप इस्तेमाल करते हो ना, मोहन के जगह पर जो ही इस्तेमाल करते हो, रीता और शीला के जगह पर जो शी इस्तेमाल करते हो ना, यानी कि जो नाम के बदले में जो सब्जेक्ट इस्तेमाल करते हो ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोनाउन कहते हैं। बातें समझ में आई कि नहीं आई, यस नो, आप कमेंट करके बताइए कि आपको बातें समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है। सुनिएगा ध्यान से, यानी कि रोहन नाम का लड़का है जो आपके भाई को मारा और आपने रोहन को देख लिया, और रोहन सबको माने सब लोग रोहन को पहचानते हैं और रोहन के नाम से चित परिचित है, लेकिन आप रोहन को नहीं जानते, बस उसके चेहरा से चित परिचित हो गए और उसी समय हुए जब आपके भाई को वो मारा, और आप कह रहे हैं कि वही लड़का है जो मेरे भाई को मारा, यानी वह लड़का मेरे भाई को मारा, यानी कि वह करके आप इंडिकेट किसको कर रहे हैं, रोहन को कर रहे हैं, यानी कि ही क्या हो गया, आपको प्रोनाउन हो गया। और प्रोनाउन को हिंदी में कहते हैं सर्वनाम। और सर्वनाम मतलब क्या हो गया, यानी जो नाउन के बदले में प्रयोग किए जाते हैं। ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। कुल मिला जुला करके जो नाउन के बदले में प्रयोग होता है ना, उसको हम लोग प्रोनाउन कहते हैं। मतलब कुल मिला जुला करके इससे रिगार्डिंग कोई ऑब्जेक्टिव होगा तो आप आसानी से बना लेंगे। तो रोहन, मोहन, सोहन, रीता, सीता, ठीक है ना, सैमसंग है ना, या मान के चलिए ओप्पो, या मान के चलिए कि जो भी मोबाइल हो गए, मोबाइल के नाम हो गए, वो मोबाइल के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। या किसी भी मशीन के नाम को नाउन कहते हैं, या किसी भी जगह के नाम को नाउन कहते हैं, या किसी भी फीलिंग, किसी भी तरीके की उत्साह आ रही है उसके नाम को नाउन कहते हैं। तो कुल मिला जुला करके उस नाउन के बदले में जो प्रयोग होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रोनाउन कहते हैं। अब बात करते हैं कि एडजेक्टिव किसे कहते हैं, विशेषण। ये बात ध्यान में रखिएगा, सुनिएगा, सारा खेल नाउन प्रोनाउन से है। मान के चलिए कि रोहन नाम का लड़का हो, ठीक है ना, रोहन नाम का लड़का हो, चाहे इस रोहन की जगह पर हम ही इस्तेमाल करें, मतलब कुल मिला जुला करके किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे रोहन हो चाहे ही हो, चाहे शीला हो चाहे शी हो, नो प्रॉब्लम, ये किसी लड़की के बारे में बात हो रही है, चाहे नाम रखकर बात करें चाहे इशारा करके बात करें, मतलब किसी के बारे में बात करें। अगर हम बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि रोहन अच्छा लड़का है, क्या रोहन अच्छा लड़का है, मान के चलिए कोई काम किया और कहें कि रोहन अच्छा लड़का है यार, क्यों क्यों मैंने उसको कहा कि वो अच्छा लड़का है? क्योंकि मैंने उसको अच्छा काम करते हुए देखा। शीला अच्छी लड़की है, क्यों मैंने शीला को अच्छे ढंग से पढ़ाई करते हुए देखा, ये ठीक है। तो कुल मिला जुला करके अगर रोहन, यहाँ पर लिखें Rohan is a good boy, good boy, तो मान के चलिए कि रोहन का माने रोहन हो चाहे he is a good boy अगर लिखें, ठीक है, तो मान के चलिए रोहन कहें, चाहे अगर उसका नाम नहीं जानते हैं तो कहते हैं वह एक अच्छा लड़का है। तो मान के चलिए हम क्या कर रहे हैं, रोहन हो चाहे ही हो, नाउन हो चाहे प्रोनाउन हो, इन दोनों के बारे में हम क्या कर रहे हैं, उसकी गुणवत्ता का बात कर रहे हैं। समझिएगा इस बात को, मतलब रोहन हो चाहे उसके जगह पर हम प्रोनाउन वर्ड ही इस्तेमाल कर रहे हैं, कुल मिला जुला करके किसी व्यक्ति के हम गुण के बारे में बता रहे हैं, यानी कह रहे हैं कोई काम किया है और मैंने कभी देखा है और तब हम जा करके कह रहे हैं कि यार वो अच्छा लड़का है। क्यों अच्छा लड़का? क्योंकि मैंने उसको, उसके अंदर की अच्छाई को मैंने देखा, वो किसी को हेल्प करता है, किसी को मदद करता है। कुल मिला जुला करके हमने उसको गुड कहा। क्यों कहा? क्योंकि वो अच्छा काम कर रहा था। यानी कि हम गुड किसको कह रहे हैं? ही को कह रहे हैं। हम गुड किसको कह रहे हैं? रोहन को कह रहे हैं। इसलिए क्या कर रहा है? नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बता रहा है। कुल मिला जुला करके कि एडजेक्टिव हम उसे कहते हैं जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को एकदम बढ़िया तरीके से बताता है। ठीक है, अगर मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ तो कहेंगे सर आप बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं। तो अच्छा पढ़ाना यानी अच्छा हमारे हमारे अच्छा पढ़ाने पर ही तो कह रहे हैं कि sir you are a good teacher. क्यों आप हमें गुड टीचर क्यों बोलेंगे? क्योंकि मैं अच्छा पढ़ा रहा हूं और आपको समझ में आ रही है, तभी आप लिखेंगे you are a good teacher. तो गुड क्या हो जाएगा आपका? एडजेक्टिव वर्ड हो जाएगा। और किसके बारे में आप गुड कह रहे हैं? Abadat Sir के बारे में कह रहे हैं। तो Abadat Sir कहें चाहे हमारे जगह पर आप यू इस्तेमाल करें, नो प्रॉब्लम।
गुड हो जाएगा जो यू और Abadat Sir के बारे में उसकी विशेषता बता रहा है, ठीक है। तो कुल मिला जुला कर क्या हो गया, एडजेक्टिव भी क्लियर हो गया। देखे ना, बहुत आसान है, बहुत आसान है। और अंत में मैं आपको ऑब्जेक्टिव भी कराऊंगा, आप टेंशन मत लीजिएगा। ग्रामर तो यूँ चिटकियों में, मतलब टेंथ क्लास के हो विद्यार्थी चाहे ट्वेल्थ क्लास के हो, एकदम जा करके वहाँ पर पूरा का पूरा जो है ना, मतलब ग्रामर के कोई भी टॉपिक कहीं से भी पूछ दे, नो प्रॉब्लम, पूरा का पूरा आप बना करके आएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आइए वर्ब की बात करते हैं। हालांकि वर्ब के भी हम लोग प्रकार के पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल अभी पढ़ लीजिए। वर्ब किसे कहते हैं भाई? अच्छा मान के चलो सारा खेल हम इसी पर बिता रहे हैं, सुनिएगा ध्यान से। रोहन हो और चाहे ही हो, अगर ये अच्छा काम कर रहे हैं तो अच्छा, हम रोहन और ही के बारे में बात कर रहे हैं तो अच्छा क्या हो गया, ये एडजेक्टिव हो गया। ये क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। लो, लेकिन अगर ये कामों अच्छा कर रहे हैं, माने कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं, तब ना हम उसके अच्छाई को कह रहे हैं, यानी कि कुछ ना कुछ ये काम कर रहे हैं। यानी कि कुल मिला जुला कर नाउन हो चाहे प्रोनाउन हो, अगर ये कोई काम कर रहे हैं, सपोज मान के चलो मैं इस वक्त क्या कर रहा हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप इस वक्त क्या कर रहे हैं, मेरे वीडियो को देख रहे हैं, तो देखने का भी काम करना, पढ़ने का भी काम करना, या खाने का काम करना, या पीने का काम करना, या कहीं जाने का काम करना। देखिएगा अक्सर वर्ब के जो क्रिया होता है ना, उस शब्द के लास्ट में न आता है, अगर न आएगा तो समझ लेना वो क्रिया है। तो क्रिया किसे कहते हैं भाई, वर्ब किसे कहते हैं? क्रिया। क्रिया किसी काम का होना समझा जाता है, किसी काम का होना, ठीक है ना, क्रिया समझा जाता है। किसी भी काम का होना क्रिया समझते हैं। देख रहे हैं ना, कोई पूछेगा What is verb, तो कह देना यार कि किसी भी काम का होना क्रिया कहते हैं, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला करके यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? मतलब जाना, आना, खाना, उठना, बैठना, पीना, सोना, सोचवाना, मतलब ये क्या है, क्रिया है, क्रिया। तो कुल मिला जुला करके अगर नाउन और प्रोनाउन किसी काम को कर रहे हैं और उसके तत्पश्चात हम कह रहे हैं कि ये अच्छा व्यक्ति है कि बुरा व्यक्ति है, तो कुल मिला जुला करके ये क्या हो गया, एक तरीका का अगर कोई काम कर रहे हैं तो किसी काम का होना क्रिया कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे, जैसे गो, ठीक है ना, मान के चलिए कि कॉम, ठीक है ना, या थिंक, सोचना भी क्रिया हो गया, ठीक है ना, या मान के चलिए स्लीप, ठीक है ना, ये सभी क्या हो सकते हैं, जिसके लास्ट में ना आए मतलब क्रिया हो जाएंगे। अब आइए पाँच नंबर पर हम लोग बात करते हैं। पाँच नंबर देखिएगा क्या कह रहा है, एडवर्ब, क्रिया विशेषण। अच्छा देखिए, सुनिएगा इस बात को कितना आराम से मैं समझा रहा हूँ और बड़े आसानी से समझा रहा हूँ, सुनिएगा ध्यान से यहाँ पर। अच्छा देखिए, ये जो एडवर्ब बना है ना, एडवर्ब, देखिएगा एड प्लस वर्ब, ये कहाँ से वर्ड लिया गया है, मैं डायरेक्ट समझा रहा हूँ, एकदम डायरेक्ट आपके दिमाग में फिट करूँ, थोड़ा सा यहाँ पर बारीक दिमाग लगाइएगा, सुनिएगा। एड से हो गया एडजेक्टिव, एड से हो गया एडजेक्टिव, वर्ब से हो गया वर्ब, क्या हो गया? वर्ब से हो गया एडवर्ब, एड माने वर्ब से मान के चलिए वर्ब, चलिए वर्ब हो गया। एड से हो गया एडजेक्टिव और वर्ब से हो गया वर्ब, ये दोनों आपस में अभिक्रिया किया, मतलब यहाँ पर थोड़ा सा केमिस्ट्री का रूल समझ लीजिए। जब एड वर्ब के साथ अभिक्रिया करता है तो एडवर्ब बनता है। क्या बनता है? एक नए उत्पादक एडवर्ब शब्द का निर्माण होता है। जब भी कभी अभिक्रिया में एड और वर्ब आपस में भाग लेकर के, ठीक है ना, जब रासायनिक अभिक्रिया करता है तो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बने उत्पाद एडवर्ब होते हैं, यानी बने जो शब्द होते हैं वो एडवर्ब होते हैं। अब बात आती है कि जो एडवर्ब होगा वो कभी भी एडजेक्टिव और वर्ब की क्वालिटी को ही बताएगा। समझ गए? सुनिएगा ध्यान से, फिर से समझिए, मतलब कोई जल्दीबाजी नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि मैं फास्ट बोल रहा हूँ तो वीडियो को स्लो कर सकते हैं, अगर लग रहा है कि मैं स्लो बोल रहा हूँ तो वीडियो को फास्ट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। यहाँ पर देखिएगा एडजेक्टिव और वर्ब, यानी कि एड प्लस वर्ब मिला करके ये दो शब्द आपस में मिल करके एक नए शब्द एडवर्ब का निर्माण किए हैं। मतलब कि एक ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो शब्द एड प्लस वर्ब मिल करके एक नए शब्द एडवर्ब का निर्माण करे, इस प्रकार की अभिक्रिया, ठीक है ना, क्या कहलाती है? मतलब रासायनिक अभिक्रिया। और ग्रामर में, ठीक है ना, एक तरीके से रिएक्शन, इसलिए मैं समझा दे रहा हूँ ताकि आसानी से आपको समझ में आए, क्योंकि केमिस्ट्री आप टेंथ एंड ट्वेल्थ वाले विद्यार्थी तो जानते ही होंगे। तो एडजेक्टिव हो गया जो क्या करता है, नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता है, नाउन प्लस प्रोनाउन की विशेषता को बताता है। सुनिएगा ध्यान से, एडजेक्टिव क्या करता है? विशेषण, ये नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता है। और वर्ब क्या करता है? वर्ब, यही नाउन प्रोनाउन कोई काम कर रहा है तो किसी काम का होना वर्ब दर्शाता है। अब सोचिए, अब ये जो एड एडजेक्टिव और वर्ब मिला करके जो एडवर्ब का निर्माण हुआ, तो ये एडवर्ब का काम क्या है? अब आप कहेंगे सर बताइए ना एडवर्ब का काम क्या है, तो मैं बता रहा हूँ, घबराना नहीं है। सुनिएगा, एडवर्ब का काम है जो एडवर्ब क्या करता है, एडजेक्टिव की विशेषता को बताता है प्लस वर्ब की विशेषता को बताता है। ठीक है, एडवर्ब क्या होता है? एडवर्ब जो एडजेक्टिव और वर्ब दोनों की विशेषता को बताता है। जैसे कि सुनिएगा ध्यान से, जैसे कि आप कभी भी देखिएगा आता है स्लोली, ठीक है ना, तो यहाँ पर देखिएगा गो स्लोली, धीरे जा रहा है, ठीक है ना, गोइंग स्लोली। सुनिएगा, ही इज गोइंग स्लोली, तो ही इज गोइंग हटाओ ना यार, पहले यहाँ पर सुनिए, ही इज गोइंग स्लोली, ए जा तो रहा है लेकिन स्लो जा रहा है, यानी कि जा तो रहा है लेकिन कैसा जा रहा है, माने जाने का उसका क्रिया कैसा है, माने जा तो रहा है ठीक है, लेकिन किस तरह जा रहा है, स्लो जा रहा है कि फास्ट जा रहा है। तो कहीं ना कहीं से ये एडवर्ब, ये जो एडवर्ब है ये कहीं ना कहीं से जाने की विशेषता को बता रहा है कि नहीं बता रहा है। Point should be noted. ये जो एडवर्ब है ये कहीं ना कहीं से इस वर्ब की विशेषता को बता रहा है कि नहीं। तो गो क्या है, वर्ब है, तो गोइंग हो गया, जा रहा है, लेकिन कैसा जा रहा है, स्लो जा रहा है कि फास्ट जा रहा है। तो पता ये चल रहा है कि वो स्लो जा रहा है। अगर फास्टली जाता तो फास्ट जाता तो हम फास्टली लिखते हैं, ठीक है ना, फास्ट जाता तो फास्टली लिखते हैं। तो अब एक बात सुनिए कि ये क्या कर रहा है, ये कहीं ना कहीं से जाने की क्रिया प्रक्रिया के क्वालिटी को बता रहा है कि कैसा जा रहा है, फास्ट जा रहा है कि स्लो जा रहा है। तो भाई स्लो जा रहा है इसलिए हम स्लोली लिख दिए। तो एडवर्ब में कभी भी देखिएगा लास्ट में एल वाई आता है, अब आप कहेंगे सर आप एडजेक्टिव बताइए, बोल रहे थे कि एडजेक्टिव की भी क्वालिटी को बताता है, मैं बता रहा हूँ, सुनिए। अब मान के चलिए कि जा रहा है, गोइंग, गोइंग फास्ट, फास्ट, तो कैसा जा रहा है? तो फास्ट जा रहा है। जब फास्ट जा रहा है ना, इसीलिए मैं लिख दिया fastly, he is going fastly, ठीक है ना। देखिए तेज दौड़ना और तेजी से दौड़ना में अंतर होता है। एक होता है वह तेज दौड़ता है, मैं उसकी क्वालिटी को बता रहा हूँ, यानी कि किसी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बता रहा हूँ कि वो तेज दौड़ता है। तो तेज दौड़ना क्या हो गया, फास्ट, फास्ट मतलब तेज, तो तेज क्या हो गया, ये अपने आप में एक एडजेक्टिव जो नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी को बता रहा है कि वो तेज दौड़ता है। और एक होता है कि वो तेजी से, देखो देखो तेजी से दौड़ रहा है, मतलब कि अगर हमको दिखाना है कि देखो वो तेजी से दौड़ रहा है, तो इन अ मोमेंट दिखाने की क्रिया, ठीक है ना, यानी कि वो कहीं ना कहीं से एडजेक्टिव पर वार कर रहा है, एडजेक्टिव पर क्या कर रहा है, वार कर रहा है, यानी कि वो देखो वो तेज दौड़ता है इसीलिए वो तेजी से दौड़ रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर जैसे ही एल वाई लगाते हैं तो ये क्या हो गया, एडजेक्टिव पर जोर देना, कुल मिला जुला करके जो एडजेक्टिव की विशेषता बताता है उसे हम एडवर्ब कहते हैं, और जो वर्ब की विशेषता बताता है उसे एडवर्ब कहते हैं। I hope कि यहाँ तक आपको बहुत ही अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। अब चलिए बात करते हैं प्रीपोजिशन पर। प्रीपोजिशन जिसको हिंदी में कहते हैं संबंध बोधक। मैं थोड़ा सा इसको मिटा दूँ क्या, थोड़ा सा आप इंतजार कर लीजिए। तो चलिए अब यहाँ हम मिटा दिए हैं और आपको यहाँ पर समझाने में काफ़ी आसानी होगी, सुनिएगा ध्यान से। हम क्या बात कर रहे थे, प्रीपोजिशन, यानी अगला जो नंबर है वो प्रीपोजिशन, जिसको हिंदी में कहते हैं संबंध बोधक। भाई मेरे, ये जो प्रीपोजिशन वर्ड है ना, पोजीशन, ये कभी भी देखो क्या होता है ना कि कभी भी पोजीशन के पहले लगता है, पोजीशन के पहले लगता है, इसे हम नाम रखते हैं प्रीपोजिशन। मतलब किसी भी पोजीशन के पहले लगने वाले शब्द को प्रीपोजिशन कहते हैं। जैसे सपोज मान के चलो कि किसी पोजीशन पर अगर हम जा रहे हैं या किसी पोजीशन पर कुछ रख रहे हैं, माने कोई स्थिति परिस्थिति पर जा रहे हैं या कुछ किसी स्थिति परिस्थिति पर कोई वस्तु को रख रहे हैं, तो हम उसको पोजीशन मान के चलिए कह रहे हैं, और उसी पोजीशन के पहले लगने वाले शब्द प्रीपोजिशन कहलाते हैं। जैसे कि मान के चलो हम कहेंगे कि keep this book, keep this book, ठीक है ना, कीप दिस बुक टेबल, ठीक है ना, कीप दिस बुक टेबल, किताब को रखो टेबल। क्या मतलब हुआ? अगर मैं कहूँ ये किताब लो टेबल रख दो, ये सेंटेंस क्लियर हुआ? नहीं ना हुआ। अब देखिए टेबल क्या हो गया, एक तरीके का पोजीशन हो गया। ये हमारा पोजीशन क्या है, टेबल, ठीक है ना, एक स्थिति बन गया जिस स्थिति पर मैं टेबल, जिस टेबल पर, जिस स्थिति पर मैं बुक को रखने की बात कर रहा हूँ, कीप दिस बुक, ठीक है ना, टेबल, तो ये सेंटेंस क्लियर नहीं हो रहा। अगर इसके पहले हम लगा दें ऑन, है, keep this book on the table, on the table, तो यहाँ पर सेंटेंस क्लियर हो जा रहा है कि इस किताब को टेबल के ऊपर रख दो, ठीक है ना। तो keep this book on the table, तो ये ऑन क्या हो गया, ऑन, ऑन अपने आप में क्या हो गया, प्रीपोजिशन वर्ड हो गया, ठीक है ना। तो प्रीपोजिशन क्या हो गया, ऑन हो गया। अच्छा, मैं कक्षा में जा रहा हूँ, अगर मैं कहूँ कक्षा जा रहा हूँ तो ये सेंटेंस क्लियर हो रहा है, ये वाक्य क्लियर हो रहा है। मैं कहूँ कि मैं कक्षा जा रहा हूँ, अब मैं कहूँ कि मैं कक्षा में जा रहा हूँ, तो कितना बढ़िया हो जाएगा सेंटेंस। तो into the, into the class, class, तो इनटू क्या हो जाएगा, प्रीपोजिशन हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, ए, अगर मैं कहूँ कि मैं पटना जा रहा हूँ, ठीक है ना, तो यहाँ पर सेंस क्या आ रहा है, मैं पटना के लिए जा रहा हूँ, तो वहाँ आने जाने के पहले टू लगता है, टू भी क्या हो गया, प्रीपोजिशन हो गया। तो कुल मिला जुला करके एक ऐसा वर्ड जो पोजीशन के पहले लगता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रीपोजिशन कहते हैं। अब आइए सात नंबर पर वार करते हैं, ध्यान से समझिएगा। कंजक्शन जिसको कहते हैं समुच्चय बोधक, कंजक्शन जिसको कहते हैं समुच्चय बोधक। मेरे भाई कंजक्शन को साइनोनिज्म वर्ड हम कनेक्टर के नाम से जानते हैं, और कनेक्टर तो आप जानते ही हैं, कनेक्टर, कनेक्टर शब्द कैसे आया, कनेक्शन से आया, ठीक है ना। कनेक्टर से कनेक्शन बना है या कनेक्शन से आप कनेक्टर समझ जाइए, no problem, it doesn't matter to that. Connector मतलब होता है जोड़ना, ठीक है ना, ऐसा चीज। अच्छा मान के चलिए हम कहेंगे, सपोज मान लीजिए कि अगर आप कॉपर का वायर लिए हैं, कॉपर का तार लिए हैं या रस्सी ले लिए हैं, तो आप किन्हीं दो वस्तुओं को लेकर के रस्सी से बांध दे रहे हैं, तो रस्सी क्या कर रहा है, दो वस्तुओं को जोड़ने का, माने एक साथ जोड़ने का काम कर रहा है। कॉपर वायर मान के चलिए कि आपको यहाँ बल्ब जलाना है, यहाँ से एक और जगह बल्ब जलाना है, ये कॉपर वायर अगर इस बॉल और इस बॉल के बीच कनेक्टर कर दें, माने कनेक्ट कर दें, इस तार से इस तार से, माने दोनों को जोड़ दें, तो कहीं ना कहीं से ये दोनों बल्ब जलेगा और ये दोनों बल्ब जल जाएगा। तो जलाने का काम कौन कर रहा है, तार। तो तार क्या हो गया, कनेक्टर हो गया, ठीक है ना। तो कनेक्टर का डायरेक्ट तात्पर्य यह है कि जो मतलब कनेक्टर में एक ऐसा वर्ड जो दो शब्दों को जोड़ने का काम करता है या दो वाक्यों को जोड़ने का काम करता है, उसे हम लोग कंजक्शन कहते हैं, कंजक्शन, ठीक है ना। सुनिएगा ध्यान से, कंजक्शन। तो फिर से एक बार समझ लीजिए कि कंजक्शन किसे कहते हैं। कंजक्शन का मतलब होता है कनेक्टर, कनेक्शन। तो कुल मिला जुला करके कनेक्टर और कनेक्शन या कंजक्शन, कुल मिला जुला करके इसका मतलब होता है दो शब्दों को जोड़ना या दो वाक्यों को जोड़ना, ठीक है ना। यानी कंजक्शन वर्ड में एक ऐसा वर्ड आता है जो किसी दो वाक्य या दो शब्दों को जोड़ने का काम करता है। जैसे कि एंड हो गया, इफ हो गया, बट हो गया। जैसे कि यू, ठीक है ना, मी, ठीक है ना, आर गोइंग, ठीक है ना, या I you are going. Suppose मान के चलिए लिखे हैं, हमको कहना है कि मैं तुम जा रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर इस सेंटेंस को पूरा बढ़िया बनाना होगा तो आप बीच में क्या करते हैं, एंड जोड़ते हो। क्यों? क्योंकि हम और तुम, हम और तुम, अगर मैं कहूँ कि मैं और तुम जा रहे हैं, मैं तुम जा रहे हैं, तुम मैं जा रहे हैं, तो ये सेंटेंस क्लियर होगा? नहीं होगा। इसको कहने के लिए आपको क्या करना होगा, हम और तुम, हम लोग दोनों आदमी जा रहे हैं, यानी कि मैं और तुम दोनों जा रहे हैं, ठीक है ना। तो हम और तुम, यानी बीच में और शब्द आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अच्छा देखो, कभी-कभी कहना होता है तुम खाओगे तो मैं खाऊंगा, यानी कि अगर तुम खाओगे तभी मैं खाऊंगा। तो कहीं ना कहीं से कि इफ़ भी क्या हो जाता है, इफ़ भी अपने आप में ये कनेक्टर का काम करता है। If you eat then I will eat, तो देन भी क्या करता है, देन, देन देखिएगा, देन भी क्या करता है, ये भी कनेक्टर का काम करता है। But you are going but I will not go, तुम जा रहे हो लेकिन मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। You are going but I will not go, तो ये क्या कर रहा है, एक सेंटेंस को बना दे रहा है, यानी कि तुम्हारे और हमारे ये दोनों की वाक्यों को, दोनों की बातों को एक सेंटेंस, माने एक लंबा सेंटेंस बना रहा है। देखो तुम जा रहे हो, ठीक है जाओ, लेकिन मैं नहीं जाऊंगा। You are going no problem but I will not go, you are going but I I am not going, तुम जा रहे हो लेकिन मैं नहीं जा रहा हूँ। तो कुल मिला जुला करके जो दो वाक्यों का, अच्छा देखो you and me, you and me, तो देख रहे हैं ना मी और यू, ये दोनों वर्ड हो गए, तो दो वर्डों के बीच एंड लग करके दोनों वर्डों को जोड़ करके एक यहाँ तक सेंटेंस बनाया कि नहीं बनाया। आर गोइंग, ठीक है ना, यहाँ तक एक पूरा सेंटेंस बना कि नहीं बना। तो कंजक्शन, सपोज मान के चलिए कि आज कंजक्शन नहीं होता तो एक लड़का और एक लड़की के बीच, ठीक है ना, ये मतलब जो है ना कनेक्शन नहीं हो पाता। आज कंजक्शन के रूप में, आज कनेक्टर के रूप में पंडित जी रहते हैं, मौलवी साहब रहते हैं, तभी जाकर के एक दूल्हा और एक दुल्हन, एक लड़का और एक लड़की के बीच शादी होता है, और वो लोग क्या करते हैं ना, कनेक्टर का काम करते हैं। सोचिए कि एक लड़का और एक लड़की के बीच जब शादी होती है तो वो शादी कराने का काम पंडित जी लोग करते हैं, मौलाना लोग करते हैं, ठीक है ना। तो मान के चलिए कि ये लोग क्या है, एक तरीके का कंजक्शन है, एक तरीके का कनेक्टर है। अब आप मत कहिएगा कि माने किसी भी पंडित जी को देख करके और मौलवी साहब को देख करके दूर से मत कहिएगा कि ये लोग कंजक्शन है, ठीक है ना, ये लोग कनेक्टर का काम करते हैं, ठीक है ना, ये लोग कनेक्टर हैं। तो जाहिर सी बात है कि वो लोग कंजक्शन हैं, वे लोग कनेक्टर का काम करते हैं, लेकिन उन्हें कनेक्टर कहना, कंजक्शन कहना किसी भी हालत में ठीक नहीं है, नहीं तो वो लोग जानेगा तो बड़ी मतलब जो है ना उल्टा सीधा बातें आपको कहेगा। तो कुल मिला जुला करके कंजक्शन का काम है दो शब्दों को जोड़ना, माने एक ऐसा वर्ड जो दो शब्दों और दो वाक्यों को जोड़ने का काम करता है उसे हम लोग कंजक्शन कहते हैं। अब बात करते हैं इंटरजेक्शन की। ये जो है लास्ट है और कहा जाता है अंत भला तो सब भला। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। वीडियो के साथ अंत में पूरा बने रहिएगा ताकि ये वीडियो काफ़ी पावरफुल साबित हो जाए आपके लिए। इंटरजेक्शन का मतलब होता है विस्मयादि बोधक। अच्छा देखिए, इंटरजेक्शन में एक ऐसे शब्द को लिया गया है ना, एक ऐसे वर्ड को लिया गया है जो दिल से निकलता है। जैसे सपोज मान के चलिए कि अगर हम बोलने के क्रम में हम कोई भी वाक्य को बोलते हैं, लेकिन सबसे पहले जो शब्द दिल से निकलता है ना, चाहे वो सुख की हालात में निकले चाहे दुख की हालात में निकले, वो शब्द निकलने वाला को इंटरजेक्शन की हालात में रखा गया है, यानी इंटरजेक्शन के कैटेगरी में रखा गया है, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं विस्मयादि बोधक। कैसे भाई? तो सुनिएगा ध्यान से। इंटरजेक्शन जैसे हुर्रा, वाव, माइंड ब्लोइंग, ब्रेवो, ये सब क्या है? कहीं ना कहीं से ये दिल से निकलने वाली बातें हैं। क्या है? दिल से निकलने वाली बातें। ये कहीं ना कहीं से क्या होता है, दिल से निकलता है, वाह वेरी गुड, ठीक है ना। तो ये क्या है? दिल से निकल रहा है, वाह माइंड ब्लोइंग, वर्सटाइल, ठीक है ना, ब्रेवो, ये सब जितना भी शब्द निकलता है ना दिल से। अच्छा मान के चलिए कोई मर गया, अल्लास, ओह, ये जो अल्लास और ओह जो बोलते हैं ना, ये कहीं ना कहीं से क्या है, ये भी दिल से ही निकलता है, लेकिन दुख प्रकट किया जाता है। वैसे शब्द जिसको खुशी के अवसर पर खुशी की तरह इस्तेमाल किया जाता हो, दुख के अवसर पर। अच्छा एक बात सुनिए, मान के चलिए कोई इंसान, मान के चलिए कि कोई बहुत अच्छा काम किया, बोले वाह अल्लास, ठीक है ना, वाह भी बोले और अल्लास भी बोले, तो बड़ी पिटाने वाला ये काम हो जाएगा। मतलब वाह को वाह की जगह बोलना है, अल्लास को अल्लास की जगह पर बोलना है। जाहिर सी बात है कि बोलने के क्रम में हमारी इंप्रेशन और हमारे चेहरे के फेस एक्सप्रेशन भी चेंज हो जाती है। जैसे अल्लास बोलते हैं या ओह बोलते ओह क्या करें, ठीक है ना। तो जब भी हम ओह बोलते हैं ना, तो कहीं ना कहीं से हमारे चेहरे की इंप्रेशन भी बदल जाती है। तो हृदय से निकलने वाली ऐसी शब्द, ठीक है ना, जो दुख को प्रकट करता है, और हृदय से निकलने वाली ऐसे शब्द जो चेहरे पर हंसी लाने के साथ साथ उस शब्द को, ठीक है ना, किसी खुशी के अवसर देती है, तो कहीं ना कहीं से वो इंटरजेक्शन, ठीक है ना, बोले तो विस्मयादि बोधक के अंतर्गत उसको रखा जाता है। तो ठीक है, यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आया? तो यहाँ तक हम जो कुछ भी पढ़ाए हैं, जो कुछ भी समझाएं हैं, इसी से रिगार्डिंग क्लास टेंथ, सुनिएगा ध्यान से, क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, Parts of Speech से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चन उठाए जाते हैं, यहाँ पर मैं उसका नमूना आपके बीच रख रहा हूँ और आपको क्वेश्चन आंसर मैं बता रहा हूँ कि कैसे पूछा था। और अंत में मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा बनाने के लिए भी, चौथा नंबर क्वेश्चन आपको दूंगा बनाने के लिए, और आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना भी होगा। सुनिएगा, क्लास टेंथ हो चाहे ट्वेल्व हो, इवन कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी होता है ना, कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम ले लो, एसएससी, बीपीएससी, रेलवे वगैरह, जहाँ भी अगर इंग्लिश सब्जेक्ट रहेगा वहाँ पर ग्रामर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ग्रामर में Parts of Speech हो, चाहे आर्टिकल्स हो, चाहे स्ट्रक्चर ऑफ द सेंटेंस हो, चाहे फाइनाइट नॉन फाइनाइट वर्ब हो, चाहे किसी भी तरीके का हो, ग्रामर से रिगार्डिंग क्वेश्चन रहता है। तो मान के चलिए कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हो, चाहे क्लास टेंथ एंड ट्वेल्व हो, Parts of Speech से रिलेटेड अगर क्वेश्चन पूछेगा तो आपसे छूटेगा नहीं, इसकी मेरी गारंटी है, ठीक है ना। सुनिएगा ध्यान से क्वेश्चन कैसे पूछता है। चूज द नाउन, सुनिएगा, noun in the given sentence, जैसे कि दिया है Ram is going to Patna. सुनिएगा, अगर आप नाउन पढ़ लिया ना कि नाउन किसे कहते हैं, तो सुन लीजिएगा, Ram is going to Patna, ठीक है ना। अब एक नंबर में दिया है राम, दूसरे नंबर में दिया है इज, सी में दिया है गोइंग और चार नंबर में दिया है नॉन ऑफ these. अगर आपको इसका आंसर पता चल गया तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अभी तो मैं बताऊंगा ही इसका आंसर, लेकिन कमेंट करके जरूर बताइए कि सर पहला का ये होगा, लिखिएगा तभी जा करके मजा आएगा, ठीक है ना। तो सुनिएगा, नाउन पूछ रहा है और इसी तरीके से किसी भी, चाहे क्लास टेंथ हो, ट्वेल्व हो, चाहे किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम हो, क्वेश्चन इसी तरीके से पूछता है कि choose the noun in the given sentence, ठीक है ना। आई जैसे कि एज फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर Ram is going to Patna, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, नाउन क्या हो जाएगा, राम हो जाएंगे, राम। तो यहाँ पर option A is the right answer. यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर दो में चूज द एडजेक्टिव. एडजेक्टिव मैंने बताया ना कि जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता है। तो देखिए इसमें जैसे सेंटेंस दिया हुआ है यू आर बैड बॉय, यानी यू क्या है, ये प्रोनाउन है, और इस प्रोनाउन के बारे में क्या कह रहा है ये, अच्छा कि बुरा। तो जो अच्छा कहे या बुरा कहे, किसी भी हालात में अगर अच्छा कह रहा है चाहे बुरा कह रहा है, ये किसी न किसी परिस्थिति स्थिति में ये क्या कर रहा है, नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को जो बताता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। और यहाँ पर बैड क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है ना। अगर मैं कह रहा हूँ यू आर पुअर, तुम गरीब हो, ठीक है ना, यू आर रिच, तुम अमीर हो, तो कहीं ना कहीं से हम आपकी विशेषता को बता रहे हैं। अगर तुम पैसे वाले हो इसलिए तुम अमीर हो, अगर तुम पैसे वाले नहीं हो इसका मतलब कि तुम गरीब हो, तो अमीर गरीब भी ये क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव वर्ड हो जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बैड देखिए कहाँ है, ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी यानी bad is the right answer. यहाँ पर देखिए question number three, choose the interjection. Interjection मैंने बताया था ना, इंटरजेक्शन क्या होता है। यहाँ पर देखिए इंटरजेक्शन मैंने किधर गया, विस्मयादि बोधक, मैंने लास्ट में खूब बढ़िया से बताया कि इंटरजेक्शन किसे कहते हैं। सुनिएगा, इंटरजेक्शन मैंने बताया था कि दिल से, हृदय से निकलने वाली वो शब्द जो खुशी के मौके पर खुशी की तरह इस्तेमाल किया जाए, दुख के मौके पर दुख वाली वर्ड इस्तेमाल किया जाए, ऐसे वर्ड को इंटरजेक्शन के अंतर्गत रखा गया है। जैसे सुनिएगा, choose the interjection in the given sentence, जैसे कि hurrah I won this match. अच्छा, हुर्रा के जगह पर मान के चलिए अल्लास अगर लिख दें कि alas I won this match, तो क्या ये सेंटेंस बढ़िया कहलाएगा? अगर हम कहें ओह, ठीक है ना, ओह बोल दे, आ कहेगा कि उसने बाजी मार ली, ओह उसने बाजी मार ली, अरे यार ये कोई सेंटेंस नहीं हुआ, वाह उसने बाजी मार ली, ठीक है ना। तो देखिएगा हुर्रा, हुर्रा सब खुशी के मौके पर इस्तेमाल किया जाता है और ये दिल से और हृदय से निकलने वाली शब्द है, तो हुर्रा। और देखिएगा यहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क्स का सिंबल रहता है, ठीक है ना। यहाँ पर देखिएगा यानी इस तरीके से डंडी और एक छोटा सा, ठीक है ना, फुल स्टॉप, यहाँ पर छोटा सा एक बिंदिया रहता है जिसको एक्स कभी भी इंटरजेक्शन शब्द में इस्तेमाल किया जाता है। तो हुर्रा, ठीक है ना, ये भी पहचानने का ट्रिक है, हुर्रा। तो ये क्या होगा, hurrah I won this match. कुल मिला जुला करके खुशी जाहिर करते हुए इस बात को हम कह रहे हैं कि मैंने इस मैच को जीत गया, ठीक है ना। तो यहाँ हुर्रा क्या हो जाएगा, इंटरजेक्शन हो जाएगा। किधर है भाई हुर्रा, तो यहाँ option A is the right answer. और ये जो चार नंबर क्वेश्चन है ना, ये चार नंबर क्वेश्चन का आंसर आपको देना है।
चार नंबर क्या कह रहा है, चूज द प्रोनाउन, यानी प्रोनाउन वर्ड को चूज करना है, ठीक है, इन द गिवन सेंटेंस, जैसे कि he is a good boy, he is a good boy, तो बताइए ही होगा कि इज होगा कि गुड होगा कि बॉय होगा। तो कुल मिला जुला करके यहाँ मैंने जो Parts of Speech आपको पढ़ाने की कोशिश किया, ठीक है ना, और Parts of Speech पढ़ाने के बाद इससे रिगार्डिंग जो मैंने क्वेश्चन आंसर करवाया, आप बहुत ही अच्छे ढंग से समझ गए होंगे, पूरा का पूरा दिमाग में फिट हो गया होगा। और अंत में मैंने जो प्रश्न पूछा, आप, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस चौथे नंबर प्रश्न का उत्तर ए बी सी करके, मतलब मान के चलिए चौथा नंबर का ए होगा कि बी होगा कि सी होगा कि डी होगा, ये आप कमेंट में जरूर बताएंगे। और सुनिएगा एक और चीज़ मैं बता रहा हूँ, आप चार नंबर का ए बी सी में कुछ भी होगा लिखिएगा जरूर, लेकिन उसके साथ साथ जैसे ही इज गुड बॉय जो, जो भी होगा, मान के चलिए चार के ए उत्तर अगर आपको देना तो ही लिख सकते हैं फोर्थ का ए और यहाँ पर लिख दीजिएगा ही, फोर्थ का मान के चलिए बी तो लिख दीजिएगा इज। तो इसी तरीके से आप आंसर दीजिएगा कमेंट में, ताकि हमको समझने में काफ़ी मज़ा आएगा। और मान के चलिए कि हम सेंटेंस दे करके अगर हम थोड़ा सा दिमाग से उतर भी गया तो हम समझ जाएंगे कि बस इतना ध्यान में रहेगा कि मैंने प्रोनाउन पूछा था और सेंटेंस क्या था वो छोड़ो, ठीक है ना। लेकिन हम सब्जेक्ट देखते ही समझ जाएंगे, या मान के चलिए कि नाउन प्रोनाउन देखते ही हम समझ जाएंगे। हालांकि मैं अभी बातों बातों में इशारा भी कर रहा हूँ, लेकिन आप इस चौथे नंबर क्वेश्चन का मैं उम्मीद करता हूँ कि आंसर ये समझ करके सही आंसर ही देंगे। तो चलिए यहाँ तक जो कुछ भी मैंने समझाया आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके और दूसरों को भी मोटिवेट कीजिए कि ये चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो कुल मिला जुला करके अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि आज के इस वीडियो में बस इतना ही, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।